हे गाईज वेलकम टू टैली सू खबरदार होश्यार होने वाला है सास बहु का सीधा सीधा आमना सामना चलो भई इतना कनफ्यूज होने की ज़रुवत नहीं है और इस बार भी अनू की सासू मा ने अपने रंग दिखा ही दिये रजज चलगभग इंप्रेस होने ही वाले थे उनकी वाइफ अनू से लेकिन उनकी मा की वज़े से अनू के सपने पर पानी फिर गया लेकिन असली ट्विस्ट तो ये है कि अन्नू को इस बार पता चल गया है कि इन सारे मिस अंडरस्टैनिक्स के पीछे उनकी सासू मां का ही हाथ है तो चलिए अन्नू से ही जानते हैं इस सारे सीन के बारे में मिन्टी जी के वजए से हैं इसलिए वो अपने सास को समझाने की कोशिश कर रहे हैं अपने मर्यादा में रहे कि आप ऐसा मत करिये कि आप से हमें ही नहीं आप अपने बेटे को भी हर्ट कर रहे हैं तो यही सब चल रहा है, सास बहो का ड्रामा तो आप नहीं बोल सकते है, डेटो डेख सकते हैं कि ऐसा ही होता है, अगर मिंटी जी अपनी बेटे को बहुत जादा पसंद नहीं हूँ मैं, पर अपना लेवल बैस मैं दोंगी, वो मैं करूँगी कि अपने सास को भी खुश कर प अपने सास का मूँ तोड़ जवाब देंगी, तो हम आपको बस इतना ही सलाह देना जाहेंगे, कि एक एक कदम बड़े सोच समझ कर रखियेगा, क्योंकि आपकी सासु मा भी कम शातिर नहीं है.